हेलो दोस्तों, मैं प्रियंका चौरसिया और आप देख रहे हैं Priyanka Classes. दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती के फेज़ थ्री की जो एग्ज़ाम हुई है पंद्रह मार्च यानी कि कल, और इसमें आपको सिक्स टू एट और वन टू फाइव की परीक्षा हुई है। इसके बहुत सारी चीज़ें सामने आ गई है और यहाँ पे कल ही यह पता चल गया है था कि पेपर लीक होने की शक आ गया है और इसके काफ़ी सारे एविडेंस भी आ गए हैं। अगर आप देख रहे होंगे न्यूज़ में तो मतलब ग्यारह बजे का टाइम है, जिस समय पर कि पेपर ऑलरेडी अलग अलग ग्रुपों में आया था। और हजारीबाग से जो लोग पकड़ाए हैं उसमें भी कहा जा रहा है कि कई सारी चीज़ें आ रही हैं, तो वह सारे प्रूफ्स भी आ रहे हैं। मतलब एक से एक सौ पचास तक आंसर की भी दिया गया है। ऐसे करके कितने तो ऐसा आया है कि जो हमारा एडमिट कार्ड का जो इंस्ट्रक्शन वाला पेज होता है, उसमें इंस्ट्रक्शन में पॉइंट नंबर थ्री में वो पॉइंट थ्री हटाकर उसका आंसर जो है कॉमा करके डाल दिया गया है, ताकि वहाँ जाकर वो फिल कर सकते हैं, लिख सकते हैं अपना आंसर की में, जो भी स्टूडेंट ने ऐसा किया है। अगर ये सच है और जहाँ तक लग रहा है कि ये सच है, तो ये बहुत बड़ी बात है और बहुत दुखद बात है। और इस इतने स्टूडेंट इतने मन लगा के पढ़ रहे हैं, उनके लिए बहुत पेन की बात है। आज का जो लेटेस्ट अपडेट के बारे में, आज जो लेटेस्ट अपडेट इसके बारे में आ रही है कि जो परीक्षा रद्द होगी या नहीं, यह आज निर्णय हो सकता है। तो शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के तीसरे चरण की परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक होने को लेकर है ना, ईओयू शनिवार को रिपोर्ट दे सकती है। ईओयू की टीम अब तक की कार्रवाई और गड़बड़ियों की रिपोर्ट बना रही है, जिससे राज्य सरकार के जरिए बीपीएससी को सौंपा जाएगा। रिपोर्ट मिलने के बाद शनिवार को परीक्षा का रद्द करने की कार्रवाई हो सकती है। तो आज की रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगी, तो आप लोग बने रहिएगा, मैं आपको अपने वीडियो के थ्रू बताऊंगी। Thank you.